Hello student, our today's topic is successor and predecessor. आप लोगोंने second class में with what comes after and before पढ़ लगा है? सेम वो ही formula हमें apply करना है. Successor means after and predecessor means before. अब मैं आप लोगों को इनकी definition भी समझा देती हूँ. Successor, the number that comes just after a number is called its successor. Means वह नमबर वो नमबर जो एक नमबर के बाद आता है, वो हमारा successor होता है. It means example, for example, successor of 5. It means 5 के पाद हमारा number कौन सा आता है? After 5 is 6. तो हमारा 5 का successor 6 हुआ. And predecessor, the number that comes before a number is called its predecessor. Means before, means पहले. वो नमबर जो एक नमबर से पहले आता है, वो हमारा predecessor होता है. Example, predecessor of 5 is 4. 5 से just before कौन सा नमबर आता है? 4. तो it means 4, 5 का predecessor हुआ. अब मैं कुछ questions की help से आपको समझाती हूँ. First question है हमारा 27. 27. इसे हम एक simple apply कर सकते हैं. Successor में हम plus 1 करते हैं. It means हम एक नमबर आगे का लिखते हैं. And predecessor में हम minus 1 करते हैं. It means एक नमबर पहले लिखते हैं. Before my world. 27. 27 के after 27 कौन सा नमबर आता है? 28. And before 27, 26. Same 95. 95 के बात कौन सा आता है? 96. And 95 से before. It means पहले कौन सा आता है? 94. Same. 428. 428 के just after कौन सा आता है? 429. Same counting हमें apply करनी हैं. And just before कौन सा आता है? 428 से पहले 427. Next. 3594. It means 3594 के just after कौन सा नमबर आता है? 3595. 94 के बाद आपको देखना है कौन सा नमबर आता है? And 3594 से पहले कौन सा आता है? 3593. Same 7000. 7000 के बाद कौन सा आता है? 7000 में हमें क्या गना है? Plus 1 कर देना है. मैंने आपको करके भी दिखाया है. 7000 में 1 आट करेंगे. 1. 0 में कोई भी नमबर आट करते हैं. 1 डिखिट आ जाती है. 0 का 0, 0, 7. It means हमारी डिखिट क्या होई? 7000, 1. अब before 7000 कौन से डिखिट आती है. 7000 में से माइनस 1 आपको कर देना है. क्योंकि आप लोग ऐसे नहीं समझवा होगे कैसे करना है? कैरी लेंगे. 0 में से 1 माइनस नहीं होगा. कैरी लेंगे. 7 से कैरी लेंगे. 10 हो गया. 10 में से 1 माइनस किया. 9 आगया. 9 यहाँ पे 9 रहे गया. 9 यहाँ पे भी 9 रहे गया. नीचे कोई नमबर नहीं है. 9 यहाँ से कैरी ले आता. इट मींस 7 में से 1 हमने कैरी ले लिया. 6 आ गया. इस तरीके से हमने सकसे ज़रा प्रेडेसर सा फाइन करने है. इसी फिर बेस्ट कुछ कोशन आपको कुछ सॉल्फ करने होंगे. Thank you. मैंने आपको करके भी दिखाया है. 7000 में 1 एट करेंगे. 1. 0 में कोई भी नमबर एट करते हैं. 1 डिजिट आ जाती है. 0 का 0. 0 7. इट मींस हमारी डिजिट क्या होई 7000 1. अब before 7000 consider जिट आती है. 7000 में से माइनस 1 आपको कर देना है. क्योंकि आप लोग ऐसे नहीं समझभा होगे कैसे करना है. कैरी लेंगे. 0 में से 1 माइनस नहीं होगा. कैरी लेंगे. 7 से कैरी लेंगे. 10 हो गया. 10 में से 1 माइनस किया. 9 आ गया. 9 यहाँ पे 9 रह गया 9 यहाँ पे भी 9 रह गया नीचे कोई नमबर नहीं है 9 यहाँ से carry लिया था इप मीन्स 7 में से 1 हमने carry ले लिया 6 आ गया इस तरीके से हमने successor of predecessor find करने है इसी पे based कुछ कोशन आपको खुछ solve करने होंगे Thank you